हेलो नमस्कार साथियों, आज अपन बात करने वाले हैं कि jet क्या है और कैसे करें इसकी तैयारी की आपको इसमें मिल जाए सफलता। यानी jet में सफल होने के लिए किस तरीके से आपको तैयारी करनी है और इसके बाद भविष्य में क्या हो सकता है। तो जानकारी के लिए पहले शुरू करते हैं jet क्या है। दोस्तों jet है joint entrance test, जो कि आपका राजस्थान के अंदर जितनी भी राजस्थान की जितनी भी स्टेट में एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज है, agriculture यूनिवर्सिटीज है, उनके अंदर आपको मिलेगा एडमिशन। एडमिशन मिलेगा, कोई यह है एग्जाम पास करने से नौकरी नहीं मिलती है, एडमिशन मिलता है कॉलेज के लिए और यहां से आप बीएससी agriculture जो डिग्री है वो कंप्लीट कर पाएंगे। तो ये है jet का एग्जाम, यानी जिस तरीके से नीट का एग्जाम क्लियर करने से एमबीबीएस के कॉलेज प्राप्त होते हैं, उनमें एडमिशन मिलता है, उसी तरीके से यहाँ jet एग्जाम पास करने से एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज में एडमिशन मिलता है। जैसे कि जोधपुर यूनिवर्सिटी है, बीकानेर में आपकी स्वामी केशवानंद एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी है, जोधपुर में, जोधपुर के अलावा जोबनेर में है और उदयपुर में एमपीयूएटी है, जैसे कोटा के अंदर एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी है। तो इन सब में और इनके अलावा गवर्नमेंट कॉलेज के साथ साथ प्राइवेट कॉलेज में भी एडमिशन लेने के लिए jet एग्जाम काफी सहायक रहता है। ठीक है, तो दोस्तों इस तरीके से अगर अपन बात करें तो jet जो है एक आपके भविष्य को agriculture फील्ड में पहला पायदान है जो आपका भविष्य सिक्योर करता है यहां से। उसके बाद आगे क्या पड़ाव रहते हैं, बीएससी के बाद क्या स्कोप रहते हैं, उसके बारे में चर्चा करेंगे अपन किसी और दिन। आज बात करते हैं कि कैसे करें jet की तैयारी कि जो सफलता है वो आपके कदम चूमने लग जाए। दोस्तों jet में मुख्य रूप से जो आपका रहता है वो इलेवेंथ और ट्वेल्थ का जो syllabus है, जिसके अंदर आपकी agriculture जो है, agriculture के अलावा दोस्तों केमिस्ट्री जो है, केमिस्ट्री के अलावा दोस्तों जो बायोलॉजी है, ये सब सब्जेक्ट आपके रहते हैं। इन सब्जेक्ट की धुआंधार तैयारी करनी होती है। धुआंधार तैयारी में सबसे बड़ी दिक्कत क्या आती है दोस्तों? सबसे बड़ी दिक्कत आती है केमिस्ट्री और बायोलॉजी में। वो क्या बदलाव इनमें हो गया कि इनका जो syllabus है, पुराने टाइम में अलग केमिस्ट्री और बायोलॉजी जो है चला करती थी। अलग कैसे, यानी जो पीसीबी सब्जेक्ट जिनके होता था वही केमिस्ट्री agriculture वालों के थी, वही बायोलॉजी agriculture वालों के थी।
लेकिन अब थोड़ा सा चेंज हो गया है और agriculture की बायोलॉजी भी अलग डाल दी गई है और उनकी केमिस्ट्री भी अलग डाल दी गई है। तो इसके लिए दोस्तों शुरुआत कहां से करनी होगी, आपको सबसे पहले ये ध्यान देना है। एग्जाम्पल देता हूं एक सिंपल सा, कोई भी शानदार सुंदर मकान बनाना है, चार मंजिला, पांच मंजिला या दो मंजिला, तो दोस्तों मकान शानदार होने के लिए सबसे पहले उसकी नींव मजबूत होनी चाहिए। अगर नींव मजबूत रहेगी तो मकान शानदार भी बना रहेगा और टिका भी रहेगा। तो नींव मजबूत करने के लिए सबसे पहले दोस्तों फाउंडेशन जो होता है वो मजबूत होना चाहिए। और फाउंडेशन जो है, यानी मैं बात करूं सबसे पहले मजबूती कहां से मिलनी चाहिए, इलेवेंथ से, और फिर आपको ट्वेल्थ, ट्वेल्थ में तो बच्चा वैसे भी क्या है, बोर्ड एग्जाम रहता है, तो यहां से वो वैसे ही सीरियस रह के तैयारी करता है। सबसे बड़ा जो लॉस होता है वो इलेवेंथ क्लास का होता है। इवन नीट के जो बच्चे होते हैं उनका भी सबसे बड़ा जो रोना होता है वो इलेवेंथ क्लास को लेकर के होता है। पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूं दोस्तों, जब मैं भी कोई टाइम नीट हमारे आरपीएमटी के नाम से होती थी, उस टाइम एक नंबर से जब चूके तब पता चला कि इलेवेंथ क्लास का रोल कितना ज़्यादा होता है। तो वहां से दोस्तों ठोकर खाई। आप लोग यहां से संभल जाएं अभी से कि ये गलती नहीं करनी है, कक्षा 11 को सीरियस लेना है। जो बच्चा कक्षा 11 को सीरियस ले लेता है, हम लोग ने कभी सीरियस नहीं लिया कक्षा 11 को, ये बात बता देता हूं आप लोगों को, क्योंकि ट्वेल्थ में बोर्ड एग्जाम रहते हैं तो वैसे ही बच्चा सीरियस होकर पढ़ाई करता है शुरू से ही, लेकिन इलेवेंथ को वो क्या ले लेता है, मस्ती मजाक में ले लेता है। आधा टाइम तो सिलेबस चेंज करूं कि यही रहने दूं, ये करूं कि वो करूं, बायोलॉजी ले लूं, मैथ ले लूं, agriculture ले लूं, कॉमर्स ले लूं, आर्ट्स ले लूं, इसी उलझन में उलझा रहता है कक्षा 11 में। ऐसी गलती आपको नहीं करना है, कक्षा 11 से ही आपको सीरियस हो जाना है और अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ना है। तो कक्षा 11 से दोस्तों जो फाउंडेशन कोर्स है इसकी बड़ी अहम रोल जो है इसमें रहने वाला होता है। इसके अलावा दोस्तों इलेवेंथ और ट्वेल्थ पास करने के बाद टारगेट बैच के रूप में भी आप लोग तैयारी कर सकते हैं कि टारगेट जो है ट्वेल्थ पास होने के बाद जो है आप लोग इसमें भी तैयारी कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि सबसे बेस्ट तरीका रहता है इलेवेंथ और ट्वेल्थ के साथ ही फाउंडेशन जो तैयारी है, बेस को मजबूत करें और फाउंडेशन के साथ अपनी तैयारी करें, वो ज़्यादा बेहतर होता है। और पिछले कुछ सालों में नीट के जो रिजल्ट है वो भी यही दिखाते हैं कि बच्चा ट्वेल्थ के साथ टॉप रैंक में आता है, टॉप हंड्रेड रैंक के अंदर जो आते हैं मैक्सिमम बच्चे ट्वेल्थ के साथ आते हैं, यानी फाउंडेशन का जो रोल होता है बहुत महत्वपूर्ण होता है।
यहाँ से एक बात और बताऊं, पहले ये मिथ होता था नीट के अंदर या पीएमटी जो हुआ करती थी, सीपीएमटी और अपने यहाँ आरपीएमटी, कि पुराने लोग इसमें तीन चार साल लगते ही लगते हैं, उन्हीं का सिलेक्शन होता है, वो मिथ टूट गया। ऐसे ही जेट में भी दोस्तों, जेट को भी वही सेट करेगा जो कक्षा 11 और 12 को ढंग से पढ़ेगा, और मुख्य रूप से कहूं कक्षा 11 पे जो ज़्यादा जोर देगा वही जेट का सिलेक्शन लेके जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आगे के किसी वीडियो में मिलेंगे जिसमें चर्चा करेंगे कि बीएससी agriculture के बाद आपके सामने क्या-क्या जो स्कोप है वो देखने को मिल सकते हैं, या agriculture या कृषि विज्ञान के अंदर क्या-क्या सुनहरे अवसर जो है आपका बाहें फैला करके इंतजार करते हैं। बस ज़रूरत है आपको समय पर संभलने की और सही दिशा में चलने की और एक सही गाइडेंस की ज़रूरत है। ठीक है दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद। हैप्पी रक्षाबंधन। मिलेंगे किसी अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत।